Good morning. कैसे हैं साथियों? बढ़िया है सब। साथियों, आज का हमारा टॉपिक है Helmet. आज का हमारा टॉपिक है Safety helmet. ये क्यों ज़रूरी है, Helmet पहनना क्यों ज़रूरी है, Helmet के बारे में हम क्या जानते हैं, ये चीज़ आपको आज हम इस चीज़ के बारे में हम ट्रेनिंग करेंगे, ठीक है। सबसे पहला इसका पार्ट होता है चेन स्ट्रिप। ये जो बेल्ट है इसको क्या बोलते हैं? Chain strip. अब चेन स्ट्रिप क्यों लगाना ज़रूरी है? आपको बोला जाता है इसको, इसको लगाओ, क्यों लगाना ज़रूरी है? क्योंकि कभी कुछ स्लिपिंग हुए या ट्रिपिंग हुए, या मान लीजिए कहीं आपको चोट लग, ठोकर खाए आप चलते हुए, या कहीं फिसलन हुआ, तो उस टाइम पे आप इससे ये आपके सर से Helmet को बाहर नहीं जाने देगा। सेकंड इसका पार्ट है हेड बैंड। हेड बैंड क्या है? ये जो पूरा आपका सिर को जो पकड़ के रखा ना इसने, ये हेड बैंड है। ये इससे आपको सिर की प्रोटेक्ट, डबल प्रोटेक्ट करता है। थर्ड इसका पार्ट है स्वेट बैंड। ये जो सामने जो इसका पट्टी जो दिख रहा है ये वाला, ये स्वेट बैंड है, इसको बोलते हैं। ये है आपका, इससे आपका फ़ायदा ये रहेगा, ये एक तो पसीना सोखेगा आपका, सिर का जो पसीना है वो सोखेगा, प्लस आपके सिर में जो सामने का जो पोर्शन है उसको प्रोटेक्ट करेगा। थर्ड इसका पार्ट है फिर हार्नेस, जो अंदर का जो पूरा आपने देख रहे हो पूरा जो फाइबर का जो दिया हुआ है, ये हार्नेस है, ठीक है। इसके बाद है हार्नेस फिक्सेड, ये इसको जो उसके ऊपर होल्ड किया हुआ है ये हार्नेस फिक्सेड है, ठीक है। और ये सबसे ऊपर का जो भाग होता है ये वाला, इसका, इसको बोलते हैं सेल। क्या बोलते हैं इस एरिया को? सेल। तो इसमें ये Helmet का डिज़ाइन एक ऐसा है कि आप कंपनी ने इसको इस तरह से डिज़ाइन किया होता है कि हर प्रकार से आपको हेड इंजरी या स्लिपिंग या ट्रिपिंग किसी भी प्रकार से आपको हर समय बचाता है। जैसे भी सामने का पोर्शन है, ये है पैक, इसको क्या बोलते हैं? पैक। ये जो कैप जो निकल रहा है इसको पैक बोलते हैं। पैक का काम ये है, मान लीजिए आप बाइक Helmet आपने देखा हो, बाइक पे जो करते ड्राइव करते हैं, तो उस उस टाइम पे क्या रहता है, एक गार्ड रहता है उस Helmet में, एक गार्ड रहता है फाइबर का। तो फाइबर का जो गार्ड रहता है वही काम यहाँ पे, अब यहाँ पे फाइबर का गार्ड करना मुमकिन नहीं है, इसलिए ये काम आपको ये Helmet का जो है पोर्शन, ये पैक, ये आपको एक तो धूप से बचाता है, बारिश से बचाता है, साथ में ये जो आपकी नेक है, नाक है, आँख है, इसको भी प्रोटेक्ट करता है। मान लीजिए आप सिर के बल कुछ गिरते हैं, स्लिपिंग हो गए, ट्रिपिंग हो गए, तो उस समय ये आपको सिर को नीचे ज़मीन पर टकराने से रोक देगा ऐसे, ठीक है। तो उस समय ये पैक इतना इसका काम है। अब ये तो हो गया Helmet, ठीक है। अब Helmet में आपने देखा होगा अलग अलग कलर है, अलग अलग कलर है। तो कलर क्यों है, कलर का क्या मीनिंग है, क्यों ज़रूरी है कलर? कलर क्या है, आदमी की आइडेंटिफिकेशन है, उस व्यक्ति की आइडेंटिफिकेशन है, उस आदमी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बताता है Helmet का कलर, ठीक है, कि ये आदमी का क्या काम है। जैसे वाइट Helmet है, अब पहले आप कलर की बात करें, वाइट Helmet का कलर, जो वाइट जो मेरे हाथ में कलर है, वाइट कलर का रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, ये इंजीनियर या फिर स्टाफ का कोई व्यक्ति होगा, उसने वाइट कलर का Helmet, ये उसकी आइडेंटिफिकेशन बताता है, इससे समझ में आता है। सेकेंड कलर आता है, मान लीजिए उसने कोई ब्लू Helmet पहना है, ब्लू Helmet किसका हो गया है, इलेक्ट्रिशियन का होता है ब्लू Helmet. ब्लू Helmet से हमें पता चल जाता है कि इलेक्ट्रिशियन आदमी है, इससे कहीं बिजली का काम हो तो अपन उससे उसको उससे रिलेटेड अपन संबंधित उस व्यक्ति से, अधिकारी से अपन बात कर सकते हैं। थर्ड जो कलर आता है अपना, ग्रीन Helmet आ गया। ग्रीन Helmet हो गया Safety इंजीनियर, Safety officer, या तो साइड पे कोई मेडिकल ऑफिसर होगा तो वो भी ग्रीन Helmet पहनेगा, ठीक है। ग्रीन Helmet तो समझ में आ ही गया होगा। उसके बाद में फोर्थ जो कलर आता है रेड, रेड कलर का साइड पे फायर फाइटर के लिए कलर है वो, जो फायर फाइटर के जो लोग होते हैं, फायर फाइटर के जो अधिकारी होते हैं, वो उनके लिए रेड कलर का आइडेंटिफिकेशन कर रखा है। और उसके बाद आता है येलो Helmet. येलो Helmet से क्या मतलब है, आप लोगों ने येलो कलर का जो पहन रखा है, येलो जो वहाँ के कर्मकार है, काम करने वाले कर्मचारी है, labors, उनके लिए ये येलो Helmet है। येलो Helmet का कलर जो डिसाइड करके रखा, ये बहुत सोच समझ करके रखा होगा, रखा है। येलो Helmet आपने देखा हो, येलो कलर, आप जब भी कोई ट्रैफिक पे क्रॉसिंग करते हो, चौराहे पे करते हो, वहाँ पे बत्तियाँ लगी रहती है, ठीक है, लगी रहती है ना, तो उस समय आप देखना रेड सिग्नल आता है सबसे पहले। रेड में तो बिल्कुल जाना अलाउ नहीं है आपको, चौराहा पार नहीं करना है। फिर आता है थोड़ी देर के लिए येलो भी चलती है बत्ती, येलो बत्ती चलती है, चलती है थोड़ी देर के लिए सिग्नल पार करने के लिए। तो येलो में आप, इसका मतलब ये है आप पार कर सकते हो लेकिन खतरा है, पार कर सकते हो लेकिन खतरा है। उसी प्रकार से ये येलो Helmet का निर्धारित यहाँ पे किया गया है कि आप जो काम कर रहे हो हमेशा खतरों के बीच में काम कर रहे हो आप, इसलिए आपको येलो Helmet का ये Colour code डिसाइड किया गया। आपके बीच में, आपके साथ में खतरे हैं, जो येलो Helmet वाला है उसके साथ में खतरे हैं, ठीक है। ये पांच प्रकार के helmet basically use, colour use होते हैं यहाँ पे।
और भी कलर है जो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन पे यूज़ होता है। और भी कई देख आ, मेरा एक्सपीरियंस है यहाँ तक कि अलग अलग साइडों पे कभी कभी मैंने देखा होगा, आप गल्फ़ कंट्री में कहीं देखा होगा Safety officer red helmet भी पहनता है, ठीक है। या तो कोई स्पेशल कई कंपनियों का रेड ब्लू की जगह, ऐसा तो इंडिया में ऑलमोस्ट येलो कलर ही है और कई कई ऑर्गेनाइजेशन में ये कलर चेंज भी मिलेगा, लेकिन जो मैंने बेसिकली बताया यही कलर रहता है। अब उसके बाद में जो कलर होते हैं और भी कलर होते हैं, जैसे और भी कई ऑर्गेनाइजेशन में आप जाओगे ग्रे कलर का Helmet होता है। ग्रे कलर जो भी विजिटर्स लोग जो होते हैं, जो साइड पे विजिट करने के लिए आते हैं, घूमने के लिए होते हैं, उनको ग्रे कलर का Helmet का यूज़ किया जाता है, वो ग्रे कलर का Helmet पहनते हैं। और इसके बाद और भी कलर होता है, एक ब्राउन कलर का Helmet होता है। ब्राउन कलर जो हॉट वर्क काम करते हैं, हॉट वर्क में जो गर्म क्षेत्र में काम करते हैं, उनको ब्राउन कलर का Helmet उसकी पहचान रहती है, ठीक है। और कलर होते हैं, और पिंक कलर भी यूज़ होता है कहीं कहीं। पिंक कलर ऐसे ऑलमोस्ट गल्फ कंट्री में देखा होगा आपने कि जो ह्यूमन कर्मचारी है, लेडीज़ लोग हैं, उनको पिंक कलर का भी दिया होता है कहीं। लेकिन मैंने आपको भी बताया कि कहीं कहीं ऑर्गेनाइजेशन में और इसका अलग अलग डिफरेंट भी यूज़ करते हैं, तो ये चीज़ अपने को समझना है उसके हिसाब से। तो ये Helmet के बारे में सारे कलर कोडिंग मैंने आपको बताया, Safety का इसमें क्या इंपॉर्टेंस है ये आपको बताया, इसके पार्ट के बारे में बताया, इसके पार्ट क्या क्या है, ये चीज़ क्लियर है आपको, ठीक है। जय सुरक्षा।